क्या आपको भी कभी किसी मीटिंग में डेटा प्रेजेंट करना होता है और आपको लगता है कि मैं अपने ऑडियंस को प्रेजेंटेशन कोमा में नहीं डालना चाहता हूं, तो ये वीडियो आपके लिए है जहां पे हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही special topic, and that is data storytelling. How can you use storytelling to showcase your data for maximum impact. तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, it's time to do that right now. फर्ज कीजिए एक मीटिंग में आप जा रहे हैं और वहां पे जो पहला प्रेजेंटर है वो आपके सामने बहुत सारा कॉम्प्लेक्स ग्राफ और चार्ट और बार लेके आता है और कहता है देखो हाउ इजी इट इज. और दूसरा बंदा आता है जो आपको सब कुछ नहीं दिखाता है, आपको सिर्फ वही दिखाता है जो आपको ज़रूरत है, आपको वो सारी चीज़ें बताता है जो आपको जाननी चाहिए और उसके साथ साथ आपको बताता है कि इस चार्ट का इम्पोर्टेंस क्या है। नाउ मैं बेट कर सकता हूँ कि अगर even if it is the same presentation, because second person ने डेटा स्टोरी टेलिंग यूज़ किया है, you will remember it much more, right. तो हम बात करते हैं आइए कि ऐसे पांच स्ट्रैटेजीज जो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी डेटा प्रेजेंटेशन में, ताकि आपका जो नेक्स्ट प्रेजेंटेशन हो वहाँ पे आपके जो स्टेक होल्डर्स हैं वो आपसे बहुत खुश हों और इम्प्रेस हों और आपको इससे बेनिफिट मिले। Let's get started. तो जो सबसे पहली चीज़ आपको करनी है जब आप डेटा प्रेजेंट कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि आपका ऑडियंस कौन है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप C X O, C E O, C I O, C M O के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, वो आपका छोटा-छोटा डेटा इंडिविजुअल नहीं देखना चाहेंगे, वो जानना चाहेंगे कि ट्रेंड क्या है, क्या नया इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्या नई अपॉर्चुनिटी है, क्या रोड ब्लॉक्स हैं। अगर उनके सामने आप ये माइक्रो डिटेल्स देने लगेंगे, they will not be impressed. So knowing your audience is very very important. Specially अगर आप बात करते हैं मिडिल मैनेजमेंट की, they might want to go in much more details, they might want to go into root cause as well. And similarly अगर कोई एंट्री लेवल का है, they will be concern about their own bubble. तो जब भी आप प्रेजेंट कर रहे हैं, knowing your audience really helps, because उसके हिसाब से आप डेटा को प्रेजेंट करेंगे कि आपको माइक्रो लेवल का डेटा दिखाना है कि मैक्रो लेवल का दिखाना है। तो that is number one, knowing your audience. Number two, जैसे मैंने बोला था पहले ही एग्जाम्पल में कि अगर आप जस्ट आकर के एक PPT and graph and all दिखा देंगे, sometime it becomes boring. And मैं ऐसी बहुत बहुत सारी मीटिंग्स में गया हूँ जहाँ पे लोगों ने कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया, कोई हुक नहीं दिया, and they immediately start, welcome everyone, let's start the monthly meeting and we are going to discuss.
and it's a boring one and you are tuned off in 5 minutes. So what can you do? अगर आपको अपने प्रेजेंटेशन को, Data Storytelling को इफेक्टिव बनाना है, you got to have a hook. आप अपने डेटा के लिए ऐसा कुछ पर्सपेक्टिव निकाल के लाइए ताकि वो ऑडियंस एक्साइटेड हो जो लोग बैठे हैं। You might say that आज हम आपको ऐसी स्पेशल ट्रेंड बताने वाले हैं जिसको कैपिटलाइज करके हम अपना प्रॉफिट 20% बढ़ा सकते हैं। Now when you say this, people are excited, ऐसा क्या बताने वाला है। या आप बता सकते हैं आज हमने ये एक रूट कॉज आइडेंटिफाई किया है जिसके कारण हमारा बॉटम लाइन 20% इम्पैक्ट हो रहा है, अगर हमने इसको सुधार कर दिया तो हमारा प्रॉफिट 15% बढ़ जाएगा। Now when you say that, that is setting the context and hook, and people are excited to know more. So number 2 is start with a compelling hook. एक कॉन्टेक्स्ट दीजिए, एक हुक दीजिए। नंबर 3 जो कि बहुत ही ऑब्वियस है बट फिर भी लोग नहीं करते हैं, and that is called keep it simple stupid. आपने सुना होगा वो किस प्रिंसिपल्स, K I S S, keep it simple stupid. Now what happens is कि समटाइम हम इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं, हम अपने डेटा से इतने अटैच हैं कि हमें लगता है हम कितना कुछ दिखा दें, उसमें कितने सारे अलग-अलग चार्ट दिखा दें, ग्राफ दिखा दें, खतरनाक सी जार्गन दे दें, विदाउट नोइंग आवर ऑडियंस। अगर ऐसा होता है तो आपकी अच्छे चांसेस हैं कि आपका ऑडियंस प्रेजेंटेशन कोमा में चले जाएं। एंड अगर आपको ये नहीं पता प्रेजेंटेशन कोमा क्या होता है, go and Google it, you will get some hilarious answers to that. But in general अगर आपका ऑडियंस आपकी प्रेजेंटेशन में इंटरेस्टेड नहीं है बट फिर भी वो कुछ नहीं बोल रहा है तो उसको प्रेजेंटेशन कोमा कह सकते हो आप। तो अगर आप चाहते हो कि आपका ऑडियंस पार्टिसिपेट करे, then you have to make sure कि आप उसके सामने सिंपल, बहुत ही ईजी, बहुत ही you know digestible form में डेटा या ग्राफ या बार, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली उसके लिए जो रिलेवेंट है वही आप दिखा रहे हैं, instead of showing 10 other things. Number 4, and this is the crux of this, which is the data storytelling. Tell a story with your data. I can show you a graph जिसमें बहुत सारी चीजें अप डाउन हैं, और I can tell you that we have observe that during the holiday season हमारी वेबसाइट पे जो हिट्स होते हैं वो 3 गुना बढ़ जाते हैं। And based on this what we recommend कि जब हमारा हॉलीडे सीजन आए तो हम अपने सर्वर की कैपेसिटी डबल कर दें क्योंकि हमारे हिट्स 3 गुना होने वाले हैं। Now instead of just showing the graph कि हमारे डबल हिट्स आ रहे हैं, I told them a story कि जब ऐसा होता है तो ऐसा होता है और इसके लिए ये कर सकते हैं। ये बहुत सारे, आपको विश्वास नहीं होगा, ऐसे बहुत सारे प्रेजेंटेशन हैं जहाँ पे ये मिसिंग होता है, जहाँ पे हम एक लिंक नहीं देते हैं, जहाँ पे हम एक नैरेटिव नहीं सेट करते हैं, एक स्टोरी नहीं सेट करते हैं, उसके कारण हमारे ये प्रेजेंटेशंस फेल हो जाते हैं। तो जब भी आप एक प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं, थिंक अबाउट it कि आप क्या स्टोरी लाइन है, क्या एग्जैक्टली उनको बताने वाले हैं, क्या उनके लिए टेक अवे होने वाला है। ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है when it comes to presenting data with impact.
और अब बात करते हैं पांचवी and final strategy, final tips that you can use, and that is called engagement and interaction. अगर आपको अपनी मीटिंग्स को, अपनी प्रेजेंटेशन को डायनामिक बनाना है, बहुत ही ज़्यादा इंगेजिंग बनाना है, then you have to plan. You can do polling, you can do quiz, you can have no ask people to use chat, you can ask people to do some activities, case studies, but the more you plan, the better you will be able to engage. अगर आप सिर्फ वन वे इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करोगे, then yes, जैसे मैंने पहले बोला, तीसरी बार बोल रहा हूँ, आपका ऑडियंस प्रेजेंटेशन कोमा में जा सकता है। बट अगर आपको अपने ऑडियंस को जिंदा रखना है, अगर आपको आपको अपने ऑडियंस को इंगेज करना है, तो you have to plan your engagement कि कहाँ पे आप आपने उनसे क्वेश्चन पूछने हैं, कहाँ पे उनको बोलना है कि what question do you have, कहाँ पे आपको उनसे पोल कराना है या उनसे कोई एक्टिविटी करानी है। आप जितना प्लान करके एंगेज करेंगे उतना ही आपका इंटरेक्शन इफेक्टिव होगा, उतना ही आपकी स्टोरी टेलिंग टॉप क्लास की हो जाएगी। तो ये थी हमारी पांच strategies. Number one, know your audience. Number two, start with a compelling hook. Number three, keep it simple and relevant. Number four, tell a story with your data. And number five, plan your engagement and interaction. I hope आप जब इन स्ट्रैटेजीज को यूज़ करेंगे तो आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। और अगर अच्छा होता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और एक और रिक्वेस्ट आप सबसे कि मैं जानता हूँ आपसे बहुत सारे लोग ये वीडियोस देखते हैं, बट आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ के साथ मुझे बताइए कि और कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिस पे आप वीडियोस बनाना चाहते हैं। मैं आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊँ वो interview, data storytelling, leadership presentation, interpersonal communication, cross cultural communication, ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिस पे आप मुझसे ज़्यादा सुनना चाहेंगे। I would love to help you with that. So with that said, until next time, take care, stay safe and stay blessed. See you in the next video.